प्याम बनने के बाद पहली बार मोदी पहुंचे एहमदबाद दो दिर्सी एक गुज्राव दोरे पर मोदी मासे लेंगे आश्विरबाद तो कल चुईन के राष्टपते श्री जिंपिंग का मोदी करेंगे स्वागत उब चुनाओ पहिनामों का सबसे बड़ा संकेत मोदी के सिवाए कोई और नहीं मनजूर क्षित्री नेताओं के लिए पड़ी चुतावनी पड़ा सवाल चार महीने के बाद क्यू बदला चंता का नसरिया जमकश्वीर में धीरे धीरे साबान ने हो रहा है चंजीवन लेकिन महामारी के आहट चोई अभी भी नज़र आ रही है मानानी केस में गटकरी केजरिवाल में समझोता हो सकता है संभव केजरिवाल ने किंद्रे मंद्री नितिन गटकरी से की थी मुलाखाथ वहीं आपने समझोता पर बात सक्या इंकार चबिस-गारा मास्टर माइंड को भारत सोपने की आवाजे फिर हुई बुलन्ड पाक उच्वायक्त का हातं की साइथ की तरफ सारी करना भारत को नहीं गवारा और पाकिस्तान की पूर्विक रहमंतुई रहमान मलिक पर लोगों का फोटा गुट्सा मलिक की वज़े से तो घंटे तक रुका रहा विबान हमस्कार आप देख रहे हैं सुदश्य नियोज और मैं हूँ आदेश अभिमन्यू लोगसभा चुनाओं में सबरदस्ट चीत असिल करने के बाद बीजेपी को पूरी उम्मीद थी कि उसे विधान चुनाओं के नतीजों का असर क्या विधान सभा चुनाओं पर भी पड़ेगा क्या हरियाना की जनता फिर से मोदी लहर पर सवार होकर बीजेपी को सत्ता सोपेगी या कॉंग्रेस दोबारा सत्ता में हरियाना में लोट सकती है। उट चुनाओं में कैसे गायब हो गया मोदी में जी। क्या उट चुनाओं के नतीजों का हरियाना चुनाओं में पड़ेगा असर। क्या बीजेपी को सिर्फ मोदी के सहारे मिलते हैं बोट। हरियाना में ठिकट बटवारे पर भी नेताओं में अंदुरू निकला। लोकसभा चुनाओं में जोरदार सफलता के ठीट चार महीने बाद देश की जनता ने सक्ता में बैटी बीजेपी सरकार को सीरे से नकार दिया है देश के दस राज्यों में 33 विधान सवा सीटों के लिए हुए उप चुनाओं में बीजेपी अपना आधार खोती नजर आई जिस उत्तर प्रदेश में मोदी सरकार ने लोकसभा चुनाओं में अमित्शा और मोदी लहर के सहारे 80 में से 72 सीटे हासिल की थी उसी उत्तर प्रदेश में इस बार में मोदी की लहर चली और नहीं योगी के वोड़ मैं 2017 का सेमी फाइनल इस उत्चुनाओं को नहीं मानता उत्चुनाओं हमेशा से सत्तारूर दल जीताया है राज्यका इस बार उस स्थिती में हम परिवर्टन करने में सफल हो जाएंगे लेकिन मैं ये कहूं कि ये 2017 का चुनाओं है ये मैसले नहीं मानता भी क्योंकि मोदी जी की सरकार को भी सौ दिन हुएं और सौ दिन में भी उन्होंने बहुत आश्चरे जना काम किये हैं लेकिन जब कुछ दिन सरकार चल जाएगे और जन्ता की बीट में उसके परणाम जाएंगे तो 2017 या जब भी आगामी विधान सबा चुनाओं होगा पार्टी के स्थिती में बहुत बहुत बहुतर सुदार होगा और मैं इसको 2017 का सेमी फाइनल नहीं मानता वही राजस्तान में भी कॉंगरेस को इस बहर हात का साथ मिल गया इन चुनाओं के नतीजों ने BJP को गहरा धक्का दिया है उपचुनाओं से पहले बीजेपी के सभी नेताओं को उम्मीद थी कि लोग सभा नतीजों की परचाएं उपचुनाओं के नतीजों पर भी नजर आईगी लेकिन समय के साथ साथ जनता का विरुख बदलता नजर आ गया उप्चुनाओं के परिडाम को मई में सत्ता संभालने के बाद से मोधी सरकार की लोक प्रियता के टेस्ट के तौर पर देखा जा रहा है इन नतीजों के माईने इसलिए भी ज़्यादा एहम हो जाते हैं क्योंकि बीजेपी अगले महीं ने हर्याना और महरास्ट में होने वाले विधान सभा के चुनावी दंगल के पर अपनी कमर कस चुकी है ऐसे में उन उप्चुनाओं के नतीजों से हर्याना के अस्थानियन नेताओं के उम्मीदों पर भी करारा जटका लगा होगा वहीं हर्याना के सियासी घमसान में इनेलो प्रमुक अभैसिंग चौटाला ने कहा कि सूबे में कॉंग्रेस और भाजपा की हालत ज्यादा खराब है साथ युन्होंने कहा कि दोनों पार्टियों के पास उम्मीदवारों की कमी है अभैस चौटाला के मुताविक इनेलो हर्याना में 60 सीचे लेकर अपनी सरकार बनाने में पूरी तरह से काम्याब होगी तो वहीं दूसरी और हर्याना लोग शक्ति पार्टी के प्रमोग गोपाल कांडा ने जनता के बीच अपना चुनावी घोशना पत्र जारी कर दिया है जिसमें किसानों को मुप्त बिजली से लेकर छात्रों को लैप्टॉप देने का एलान किया गया है बीजेपी से अलग हुए हच्च का पार्टी के प्रमोग पुल्दीप विश्नोई इन दिनों अपने बेटे के साथ चुनाव प्रचार में जोर शोर से लगे हुए है पुल्दीप विश्नोई की माने तो अगर कोई पार्टी उनके पास कोई अच्चा उपर लेकर आती है तो हम गटवंदन करने पर विचार कर सकते हैं विश्नोई आने वाले एक या दो दिनों में अपने प्रत्याश्यों की घोशना कर सकते हैं लेकिन सवाल ये कि बीजेपी से अलग हुए विश्नोई के साथ कौन सी पार्टी जोड़ना चाहेगी वहीं भी पक्षी पार्टीयों की माने तो अब देश से मोदी लहर खत्म हो चुका है उत्तर प्रदेश के मद्दाता चल कपट और धोका बरदास्त नहीं कर सकते हैं जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने लोग सभा के चुनाओं में धोका दिया ऐसी कोई भी पार्टी और सरकार सौज दिन के अंदर ही डिस्क्रेडिट हो जाए उसके साख खत्म हो जाए उसका विश्वास उठ जाए ये उत्तर प्रदेश में उप्षणाओं का एक बड़ा नतीजा आया है बड़ा उधारन है उत्तर प्रदेश की जनता का मद्दाताओं का जहां जहां चुना हुआ है वहाँ के मद्दाताओं का हम आभारव्यक्त करते हैं ये लोकतंत्र की जीत है ये सामाजिक सदभाव की जीत है ये समाजबादी सरकार की जीत है हर्यारा में जीत की आस लगाए बैठी बीजेपी ने विधान सवाचुनाओं को लेकर जारी की गई उमिद्वारों की पहली सूची के बाद पार्टी में बगावत के स्वर बुलंद होने लगे हैं माना जा रहा है कि पार्टी के कई नेता टिकट बटवारे को लेकर नाराज है गउर तलब है कि बीजेपी ने 43 उमिद्वारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है साथी दूसरी लिस्ट भी बनकर तयार है इंतजार है तो सिर्फ प्रधार मंतरी मोदी की मुहर का उम्मीद है विज सितंबर तक बीजेपी की दूसरी लिस्ट भी सामने आ जाएगी हम मानते हैं कि हमारी हार है लकिन जनता का आदेस हमें सुईकार है और इस हार से हमें सिखने का मौका मिलेगा इससे आप लोकसभा के चुनाओ का नहीं कंपेर कर सकते हैं लोकसभा में एक अलग फैक्टर्स होता है लोक सभाचुनाओं में मोदी ने जनता के बीच जो विश्वास जगाया था उससे बीजेपी ने केंदर में तो अपनी जगह पक्ची कर ले लेकिन अब बारी विधान सभाचुनाओं की है जिसकी राह आसान नजर नहीं आ रही है उस चुनाओं के नतीजों की तस्वीर तो कुछ यहीं बया कर रही है अब देखना होगा कि आने वाले हर याणा विधान सभाचुनाओं में बीजेपी किन लहरों पर जीत हासिल कर पाएगी सुदर्शन नियूस के लिए नमित्यागी की रिपोर्ट बात महराष्ट की महराष्ट में चुनाओं प्रचार थमने में 26 दिन बाकी है तो दोनों मुख्य गटबंदनों के बीच सीटों को लेकर खेचतान जो है वो चरम पर है मुख्यमंत्री प्रत्वीर आच्वार ने कॉंग्रेस कुछ रतावनी दी है गटबंदन धर्म के हिसाब से सीटों का बटवारा नहीं हुआ तो अकेले ही चुनाओं मैदान में कूद पढ़ेंगी तो वहीं बीजेपी शिफ सेना गटबंदन की गाट भी सरक्ती हुई नजर आ रही है ठाकरे परिवार की तरब से पहलीवार मुख्यमंतुरी पत की दावेदारी पेश कुई गई है लेकिन बीजेपी को इस पर रहतराज है महराश्ट में सीटों के बटवारे पर श्री जंग को टटोलती एक रिपोर्ट हम आपको दिखाते हैं महराश्ट की चुनावी फिजा में बीजेपी शुवसेना में गटबंधन पर रार बरकरार है तो वहीं कॉंग्रेस एंसिपी गटबंधन में भी सियासी संकत चरम पर है BJP के अंदर खाने से ख़वर है कि महरास्ट्र में BJP शिवसेना के बीच तनाओ के पीछे BJP का विधर्ब गुरूप खड़ा है विधर्ब गुरूप शिवसेना के साथ गटवंदन तोडने की हर संभव कोशिस में है तो वहीं बीजेपी का दूसरा धड़ा शिवसेना के साथ दोस्ती के पक्ष में है गौरतलब है कि महरास्त के विधर्व इलाके में बीजेपी की पैट मजबूत है और वहां अलग विधर्व राज्जी की मांग करने वाले बीजेपी नेता अपनी महत्वकान चाओं के लिए शिवसेना से दोस्ती तोरना चाहते हैं कि देखिए हमने हमेशा यह का आए कि वी डिस्टिबूशन आप दो सीट्स यह हमारे जो एलाइंस है एलाइंस के हित्मे होगा तो यह जो हमारी ताक्ते जहां जिसकी बड़ी हुई है उसका विचार करते हुए जब इसका री डिस् है कि वो सीटे अधर्वाइस कॉंग्रेस एंस एंसेपी की चुनकर आने की जगह हमारी महायूती की लाजर एलाइंस की चुनकर आए है आज 33 विधान सभा और तीन लोग सभा सीटों पर उप्चुनाओं के नतीजों से भी शिव सेना बीजेपी के साथ सीटों के बटवारे पर अर सकती है शिव सेना प्रमुक उद्व ठाकरे ने हाल ही एक टीवी इंटर्यू में कहा था कि कुछ राज्यों में मोदी लहर अपना असर दिखाने में असफर रही हालांकि बाद में उन्हों ने इस पर सफाई दी और कहा कि लोग सभा चुनाओं में महाराष्ट्र में एंडिये की जीत में शिव सेना की योगदान को नजर अंदास नहीं किया जा सकता लेकिन उठोठाकरे का ऐसा बया और आज उप चुनाओं के नतीजों से शायद भगवा गटवंदन की गाठ में मुश्किले और भी फोन की हालांकि बीजेपी की तरफ से ऐसा दावा किया जा रहा है कि गटवंदन में सब कुछ ठीक है और अगले 48 घंटों में गाठ की फास तुरज जाएगी हर चुनाओं में आखरी दिनों में इस प्रकार की करनाओ की सिटी बनी रहते हैं वो ही इस बार है और उसे रासा निकलता है बारती जनता पारटी और शीवसेना गटवंदन पर सकता का लोई होने का अरोप लगाया जा रहा है बारती जनता पाट्टी और सिवसेना के लोग ये एक दूसरे को गिदर भफ्की दे रहे हैं वो जानते हैं कि महाराष्ट में कई बार सपने उन्होंने देखे 99 से यहाँ पर अगाडी की सरकार है 2004 में भी ऐसी ही बात करते रहे 2009 में भी उनको लोगों ने सबक सिखाया एक साथ वो हमसे मुकाबला नहीं कर सकते तो अलग-अलग लड़ने की उनकी हिम्मत नहीं एक दूसरे पे दबाव बनाने के लिए गिदर भफ्की देने का कारेकरम शुरूगा इससे यह बात तो असपस्ट हो गई के लड़ाई परिवर्तन की नहीं है, विकास की नहीं है, बलके सत्ता की लड़ाई है और दोनों, चाया वो सिस्वेना हो, बीजेपी हो, दोनों इस बात के परियास में है के महरास्टा के मुख मंत्री की गद्दी किसको मिलती है भातियनता पार्टी जिनको जो पूरे देश में उनकी सत्ता बन चुकी है, आज उनके पधान मंत्री है तो अब वो चाते हैं के बारास जैसे महत्पुन राज्य को छोड़ा न जाए और किसी तरह सिस्वेना को दबाने की कोशिश हो रही है NCP भले ही परिवर्तन की लड़ाई की जग सत्ता की लड़ाई का आरोप BJP पर लगाए लेकिन जग जाहिर है कि उनके घर में भी सब कुछ ठीक नहीं है वहाँ भी कॉंग्रेस के साथ गटबंधन पर तकरार जारी है मुख्यमंत्री प्रिट्विराच चौहान ने तो कॉंग्रेस को चुनावती दे दी है कि अगर समझोता गटबंधन धर्म के अनुसार नहीं हुगा तो अकेले दम पर चुनाव लड़ेंगे अजीत पवार ने भी कॉंग्रेस को धमकी दे दी है कि कॉंग्रेस को उसके मुताविक सीटों पर चुनाव नहीं लड़ने दिया जाएगा अजीत पवार के मुताविक एनसीपी इस बात पर अडिग रहेगी कि हम 144 सीटों पर ही अपने उमिद्वार खड़े करेंगे सूत्रों के मुताविक दोनों दलों के बीच बैकरूम डिप्लोमेसी जारी है एनसीपी की चुनोती पर कॉंग्रेस हाई कमान की तरफ से कोई पलटवार नहीं किया गया है तो इससे इस बात का अंदाजा है कि कॉंग्रेस को किसी भी हालत में एनसीपी के साथ समझोता करना पड़ेगा सुदर्शन यूज के लिए बिनीत कुमार के रिप तो एनसीपी कॉंग्रेस और बीजेपी शिफसेना दोनों के बीच अलगी फितूर इस वक्त नसर आ रहा है तकिन क्या नतीज़ा निकलेगा बीच कर आस्ता क्या होगा ये देखना पहे है दिल्चस्प होगा यार को एक चोड़ से ब्रेक के लिए खास पेशकर शो है वो लगाता आच्वारी है अब बात मोदी की प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी दोदिव से गुजरात दोरे पर हैं मोदी के गुजरात पहुँचने पर मुख्यमंतरी आरंदी बेन पटेल ने मोदी का भव स्वागत किया गुजरात के धरती पर पहुँचने के बाद मोदी ने पार्टी के कारकरताओं को समोधित किया और कहा कि 14 सालों का मुख्यमंतरी का अनुभव आज दिल्ली पहुँचकर उनके काम आ रहा है और चल्दी देश की प्रगति को नई उचाईयों तक पहुँचाने के लिए काम आएगा बुद्वार को गुजरात के तोरे पर चीन के राष्टपते श्री जिन पिंग भी आएंगे मुदी का मानना है कि जिन पिंग का ये दोरा काफी एहम है और इस से चीन और भारत के रिष्टे में काफे सुधार आएगा आपको बता दे कि बतावर प्रधान मंतरी मुदी का ये पहला गुजरा तोरा है दस राजियों के तीन लोग सभा और तैंटिस विधान सभा सीटों पर हुए चुनाओ के नतीजों ने सब को चौका दिया है मुदी सरकार के चार महीने बाद जुनिता के नजरिये में बदलाओ दिखा गया है जिससे आप कहा जाने लगा है कि जुनिता को मुदी के अलावा कोई रास नहीं आ रहा है दरसल चुनाओ रिजल्ट ने कहीं ने नेताओं को सतर्क होने के संकेत दिये है आपको बता दे कि गुजरात की नौविधान सभा सीटों में से बीजेपी ने च्छे सीटों पर कमल खिलाया है तो वहीं तीन पर कॉंग्रेस ने चीज़ हासिल की है राजसान के अगर बात करें तो राजसान में सभी सीटों पर बीजेपी ने कबजा जो है वो जबाया है वहाँ बीजेपी पस्त नजर आ रही है राइस्तान की चार विधान सवा सीटों में से सिर्फ एक सीट पर ही बीजेपी अपना जल्वा विखेर पाई है लोग सवा चुनावों में हुई करारी हार के बाद उपचुनावों में सत्ता रूर समाजवादी पार्टी ने यूपी में 11 में से 8 सीटे जीती हैं बीजेपी के केंदरिये सुचनावं प्रसारन मंतरी प्रकास जाफ रेकर बीजेपी उपाधक्ष मुक्तार अबास नकवी और बीजेपी इस्तान सद योगिया आदे तनात ने उपचुनावों के रुज्जानों पर क्या कुछ कहा सुनाते हैं आपको एक बहुत स्थानिय होते है और उसको उसी नजरिये से देखना चाहिए उसमें से तुरंत यह अर्थ निकालना कि मोदी जी की या बीजेपी का समर्थन कम हो रहा है वेव कम हो रहा है वो गलत हो सावित होगा आने दो महराष्ट और हर्याना के चुनाव दिखा देंगे दम और इसलिए उपचुनाओं को दतीजों को उसी मातरा में देखना चाहिए जितना कि उसका मोदी नहीं था कि किसे कहते हैं कि मोदी जी की सरकार का जनमस संग्रा है मुझे लगता है कि ये चीजे जो है बहुत जल्दबाजी और बहुत अत्वी आत्म विश्वास में अगर क अना देश था उसके लगए ये बाई एलेक्शन्स हैं इनके भी इनमें भी जो है वह हम जीतने के लिए लड़ते हैं हम हर चुनाओं पंचायस से लेकर पार्लेमेंट के चुनाओं को हम चाहते हैं कि भारती अंता पार्टी जीते आगे भी हम जीतेंगे और हार और जीत तो और संगटनात्मक संगरचना किस रूप में की गई है यानि ब्यूरचना आपकी क्या है इस पर भी निर्वर करता है मुझे लगता है कि पिगड़ वितरन की समिक्सा और संगटनात्मक ब्यू की समिक्सा भी उसमें आउश्चक है कोई भी जीत या कोई भी हार ब्रक्ति को अप्चनाव की नतीज़े पर अलग अलग राजनीतिक दलू का क्या कुछ कहना है दिखाते हैं आपको अभी कई स्थानों पर अप्चनाव कराया है और पांच राज्यों में इन अप्चनाव का परिनाम आया है हमारी तरब से हम यह समझ सकते हैं कि यह मिश्रित परिनाम है और इसे विपक्ष को कुछ शन के लिए खुशी मिल सकती है लेकिन उजन के लिए यह खुशी जो है यह उत्साह जो उनका है यह शनिक है साथ साथ हम ये भी स्विकार करते हैं कि हमारे लिए ये छोटे तोर पर एक आत्मा मन्थन का विशे है जिस विधान सभाओं के जो उप चुनाओ हुए और तीन लोग सभा के चुनाओं ने देश की राजनीत को एक नई करवट दिये भारती जनता पार्टी के लोग कहते हैं कि ये छुनाओं परिणाम किसी परकार का जनमत संक्रे नहीं है लेकिन जब उत्तर प्रदेश और गुजरात दोनों के मेराजिों में जो भारती जनता पार्टी की पराजे हुई है वो पराजय ये दिखलाती है कि देश की जनता सौ दिनों में उनके कारेकाल से नाखुश है मोदी योगी का ये जो काम्बिनेशन उत्तर प्रदेश में अराजकता और सामपरदाइकता पैदा कर रहा था उसे जनता ने ठुकरा दिया और ये नतीजे एक बात साफ दर्शाते हैं कि जिस चकाचौंध में जिस पॉब्लिसिटी के दाइरे में और एक माहौल बनाने के बाद जिस तरीके से 2014 के लोकसभा की चुनाओं में रिजल्ट आये थे वो चकाचौंध धीरे-धीरे खत्म हो रही है और अपने आप हमारा वोटर जो है अलग-अलग देश के हिस्सों में सत्तिता को धीरे-धीरे जान रहा है और जब रोशनी हड जाती है, स्टेज हड जाता है, तो वास्तविक्ता पता चलती है, वो वास्तविक्ता पता चल रही है और अपने-पने मकामों पर वोटों ने वहाँ-वहाँ से अपना सीधे-सीधे संदेश दिया है, जहां भी उसको भारती जनता पार्टी के खिलाफ ए इस तरह की जो politics खास कर यूपी में जो आदित्यनात वगेरा तरी जा रही थी साम्प्रदाइकता की राजनी थी ये इस देश में नहीं चलेगी इससे तो देश का भी नुकसान होगा और भाजपा का भी नुकसान होगा तो अब भी जेपिको नुकसान हुआ है तो कौंग्रेस कैसे छूपो सकती है कौंग्रेस ने क्या पृत क्रिया दी है कौंग्रेस के अलग-अलग निताओं ने क्या कुछ कहा है वो आपको सुनादे हैं चुनाओ तो आनंदी बेन के नाम से लड़ा नहीं कया ये तो मोदी जी के नाम से ही लड़ा गया, सारे देश में, बाई एलेक्शन में, सभी जगर, मोदी का ही नाम लेकर प्रचार भी किया गया, अमित साह ने एक बात सही कहे दी थी, कि देखो चुनाओ 2014 का जीते हैं हम, वो मोदी लहर पे नहीं, हमने जो भारत सरकार के, UPA सरका के सामने मुहीम चलाई, उसकी बजह से जीते थे, मोदी लहर चलने वाली नहीं है, उनको ये मैसूस हो गया था, तो ये इस तफ़ा, जो मोदी लहर का गुबारा चला गया था, वो गुबारा में बहुत बड़ा छेद पड़ा है, और ये गुबारा धर्ती पड़ा गया है आज चुनाब हुए उनमें से तीन सीटों पर शानदर जीत कॉंग्रेस के कर्मत नेताओं को जाता है और मुझे लगता है कि परदेश में आज नौज़मान कॉंग्रेस के साथ आकर ख़़डा हुआ है अगर युवा हमारे साथ नहीं आते तो हम जीत नहीं सकते थे इन चुनावों के अंदर तो कॉंगेस के नेताओं को, कॉंगेस के कारे करताओं को बजा ही देना चाहता हूँ और सबसे जादा इस परदेश की जनता को सलाम करता हूं को धन्यवा देना चाहता हूं जैसे गुजरात के एक तड़ी पार व्यक्ति काउंटर के आरोपी व्यक्ति को रास्टिय अध्यक्ष बनाया गया उसके प्रतिवी लोगों में नाराजगी थी उसका प्रकट चुनाओं के नतीजों पर बियस पी निता सौमी प्रसाद मौर और सपा निता अबु आस्मी का कहना है कि सौधिनों में मोदी की लहर जो हवा हवाई हो गई और साथी साथ यूपी में बियस पी का चुनाओं लालने का फैसला एस पी के लिए फाइदे मन साबित हुआ है तो बियस पी के लिए नुकसान धायक रहा है बाना जारा है कि बियस पी के चुनाओं में उतरने की वचे से दलित वोट एस पी के पाले में आते दिखे हैं लेकिन आम चुनाओं में एत्यासिक जीत का पर्चम विधन सभा उप चुनाओं में फीका परता दिखा है। माना जारा है कि S.P. के मुस्लिम फैक्टर ने साइकल को दोड़ने में खासा मदद की है। इतना है नहीं आम चुनाओं में यूपी की एत्यासिक जीत दिलाने में बड़ा रोल अदा करने वाले बीजेपी अद्धक्ष अमिशाह के रनीतियों का भी असर नहीं दिखा है। वह कॉंग्रेस अपनी पस्त हालत को उप चुनाओं में भी नहीं समाल पाई है। इन सब के बीज बड़ा सवाल ये है कि क्या ये मोदी को चेतावनी है या साज़िश का असर देखा चा रहा है। फिलाल मेरे साथ इतना है मुझे दीजे इचासत चेहन।